हेलो दोस्तों, Avi_Mak Education में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे भारतीय संविधान के Most imp प्रश्न पार्ट 14। इससे पहले 13 पार्ट अपलोड हो चुके हैं, यदि देखना बाकी हो तो आप देख लीजिएगा। राज्य सरकार को कानूनी मामलों में सलाह देने के लिए कौन अधिकृत है? महाधिवक्ता अधिकृत है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सन 1947 से 1951 तक किस विभाग के केंद्रीय मंत्री रहे? तो कानून मंत्री थे। भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। जनहित याचिका किस न्यायालय में दायर की जा सकती है? उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय में की जा सकती है। भारतीय संविधान के किस भाग या भागों में आर्थिक न्याय को संविधान का लक्ष्य घोषित किया गया है? प्रस्तावना और नीति निर्देशक सिद्धांत में किया गया है। भारतीय संविधान की 11वीं अनुसूची किससे संबंधित है? पंचायती राज से संबंधित है। संविधान का प्रारूप करने के लिए संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति का गठन कब किया गया? 29 अगस्त 1947 को ड्राफ्टिंग कमेटी का जो गठन है वो किया गया था। संसद को मूल अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार संविधान के किस संशोधन के द्वारा किया गया? तो 24वां संशोधन 1971 में किया गया था। मूल अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में किस अनुच्छेद के अंतर्गत व्यक्ति सीधे सर्वोच्च न्यायालय में आवेदन कर सकता है? तो वो है अनुच्छेद 32 के अंतर्गत। भारत के किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन अथवा समाप्ति की जा सकती है? राज्य विधानसभा के शब्द संबंधी संकल्प पारित करने पर संसद द्वारा किया जा सकता है। भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए हमने संघीय व्यवस्था की योजना किस देश से ली है? संयुक्त राज्य अमेरिका से, यानी यूएसए से, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। जनवरी 1925 में दिल्ली में हुए सर्वदलीय सम्मेलन के समक्ष कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया बिल को प्रस्तुत किया गया, जिसको भारत के लिए एक संवैधानिक प्रणाली की रूपरेखा प्रस्तुत करने का प्रथम प्रमुख प्रयास माना जाता है। इस सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी।
राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन 1953 में किया गया और इससे अपनी रिपोर्ट 30 सितंबर 1955 को पेश की। इस आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? फजल अली को। पंचायती राज को संवैधानिक स्वरूप कब दिया गया? सन 1992 में तिहत्तरवें संशोधन द्वारा दिया गया। संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से 35 तक मौलिक अधिकारों के बारे में विस्तृत वर्णन किया गया है। इन अधिकारों का निर्धारण संविधान सभा द्वारा गठित एक समिति द्वारा किया गया। इसके अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। जो हाईलाइट किया हुआ है वो भी याद रखते जाएगा। अनुच्छेद 19 में भारतीय क्षेत्र में कहीं भी भ्रमण तथा इसके किसी भी भाग में निवास करने के अधिकार का उल्लेख किया गया है। किसमें? अनुच्छेद 19 में। किस अनुच्छेद के अनुसार कश्मीर राज्य क्षेत्र में देश के किसी राज्य के निवासी को स्थायी निवास करने पर प्रतिबंध लगाया गया था? तो वो था अनुच्छेद 370, जिसको हटा दिया गया है। जब अनुच्छेद 352 के अधीन राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई हो, तब अनुच्छेद 19 द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों का स्वतः निलंबन हो जाता है और राष्ट्रपति अधिसूचना जारी करके अन्य मूल्य अधिकारों को समाप्त कर सकता है। लेकिन किन अनुच्छेदों द्वारा प्रदत्त अधिकार कभी भी समाप्त नहीं किए जा सकते? तो वो है अनुच्छेद 20 तथा 21, ये कभी भी समाप्त नहीं किए जा सकते। कैबिनेट मंत्री सरकार की नीतियों को निर्धारित करते हैं और प्रत्येक ऐसे आवश्यक विषय पर विधेयकों का प्रारूप तैयार करते हैं जिन्हें वे विधि रूप से पास करना चाहते हैं। संविधान में कैबिनेट शब्द का उल्लेख नहीं किया गया था, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा कैबिनेट शब्द को किस अनुच्छेद में स्थान दिया गया? अनुच्छेद 352 में स्थान दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। महान्यायवादी सरकार का मुख्य विधि अधिकारी होता है। उसे भारत के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार होता है। साथ ही उसे संसद के दोनों सदनों में बोलने तथा उनकी कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार होता है, पर वोट नहीं दे सकता। इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है महान्यायवादी की नियुक्ति। उसके अलावा जो जो चीज़ें हाईलाइट की हुई है सब इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
यदि किसी समय लोकसभा में अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष उपस्थित न हो तो ऐसी स्थिति में सदन की कार्यवाही को चलाने के लिए लोकसभा सदस्यों में से लोकसभा अध्यक्ष छह सभापतियों की एक सूची बनाता है और जरूरत पड़ने पर उस सूची में मनोनीत किए गए व्यक्ति सभापति के रूप में सदन के अधिवेशनों की अध्यक्षता करता है। इस रूप में अध्यक्ष को कौन सी शक्तियां प्राप्त नहीं होती है? तो अध्यक्ष को सारे शक्तियां प्राप्त जो है वो होती है। पारिवारिक वातावरण में सौहार्दपूर्ण स्थिति के साथ यदि कोई पारिवारिक समस्या है तो उसका यथाशीघ्र समाधान करने, विवाह आदि पारिवारिक मुद्दों को निपटाने के परिवार न्यायालयों की स्थापना परिवार न्यायालय अधिनियम 1984 द्वारा की गई है। इसके लिए न्यूनतम कितनी आबादी होना आवश्यक है? तो 10 लाख की आबादी होनी चाहिए। परिवार न्यायालय अधिनियम के तहत जो परिवार न्यायालयों की स्थापना होती है तो 10 लाख आबादी हो तो वहाँ पे हो सकती है। संविधान के अधिकतर भाग 26 जनवरी 1950 को लागू हुए, परंतु नागरिकता, चुनाव, अस्थायी संसद तथा कुछ अन्य अस्थायी प्रावधान तुरंत यानी कि खाली जगह को ही यानी कि ब्लैंक को ही लागू कर हो गए थे। तो कब लागू हो गए थे? 26 नवंबर 1949 को लागू हो गए थे। जम्मू कश्मीर का निजी संविधान कब लागू हुआ था? 26 जनवरी 1957 को लागू हुआ था। 15 सदस्य सदस्यीय नियम समिति, तो नियम समिति में कितने सदस्य होते हैं? 15 होते हैं, जो प्रक्रिया तथा कार्य संचालन संबंधी मामलों पर विचार करती है तथा सदन की प्रक्रिया को सुधारने के लिए सुझाव देता है। इसकी अध्यक्षता कौन करता है? स्पीकर इसका पदेन सभापति होता है। जो स्पीकर है वही उसका अध्यक्ष होता है। केंद्र तथा एक या उससे अधिक राज्यों में होने वाले विवाद के मामले कौन से न्यायालय में प्रारंभ हो सकते हैं? केवल सर्वोच्च न्यायालय में प्रारंभ हो सकते हैं। उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या कितनी हो सकती है? निर्धारित नहीं है, कहीं भी ऐसा लिखा हुआ नहीं है कि इस उच्च न्यायालय में इतनी ही न्यायाधीश हो सकते हैं। दमन दीव तथा पौंडीचेरी के प्रशासकों को उपराज्यपाल, अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह तथा चंडीगढ़ में उन्हें मुख्य आयुक्त तथा लक्षद्वीप में उसे ब्लैंक के नाम से जाना जाता है। तो लक्षद्वीप में क्या कहते हैं? प्रशासक कहते हैं। तो याद रखिएगा, दमन, दीव, पौंडीचेरी में क्या कहते हैं? तो एडमिनिस्ट्रेटर यानी प्रशासक कहते हैं। प्रशासक जो होते हैं उसको उपराज्यपाल कहते हैं, यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर कहा जाता है। अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह तथा चंडीगढ़ में उन्हें मुख्य आयुक्त यानी चीफ कमिश्नर कहते हैं और लक्षद्वीप में उसे प्रशासक कहते हैं। संविधान के किस संशोधन द्वारा लोकसभा की सीटें 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई तथा संघीय क्षेत्रों के प्रतिनिधियों की संख्या 25 से घटाकर 20 कर दी गई? आंसर आएगा इकतीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1973 में। किस संविधान संशोधन को मिनी constitution भी कहा जाता है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी constitution कहते हैं। अब आपकी टेस्ट, जो हमने वीडियो देखा उसी में से आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं, जिससे आपका नॉलेज भी बढ़ेगा और मुझे भी पता चलेगा कितने लोग अच्छी तरह से वीडियो देखते हैं और कितने लोगों को इनका आंसर आता है। यदि इनका आंसर नहीं आता तो फिर से एक बार वीडियो देख लीजिएगा। इससे पहले मैं बता दूं कि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले जितने भी वीडियो है आप तुरंत ही देख पाए, आपको वेट नहीं करना पड़े। इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, आप चैनल के नाम पे क्लिक करके वीडियोज़ में जाके सारे वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो की PDF पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में मेरे TELEGRAM चैनल की लिंक प्लस WhatsApp ग्रुप की लिंक दी हुई है, तो वहाँ पे जुड़ जाएंगे तो वहाँ पे आपको daily newspaper, daily current affair, most time PDF और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट मिलती रहेगी। आगे बढ़ते हैं। टेस्ट में प्रथम प्रश्न है, जनहित याचिका किस न्यायालय में दायर की जा सकती है? दूसरा, भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? जम्मू कश्मीर का निजी संविधान कब लागू हुआ था? और किस संविधान संशोधन को मिनी constitution भी कहा जाता है? तो चारों प्रश्नों के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में क्रमशः देने हैं। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.